हेज़ दिबाइ फिरस आप सभी कमिश्टर व्यास के अंदर बहुत-बहुत स्वागत है आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एक ब्लॉगर सबसे easiest way में कैसे earning beginning में कर सकता है अगर आपने आपकी ब्लॉग की शुरुवात की है 5-10 पोस्ट लिख रख है और इसका कितना potential है यह सारी चीज़ इस वीडियो के अंदर में nut shell में discuss करने वाला हूं लेकिन अगर आप इस चैनल पर नए है ऐसी धमाकेदार अगर आपको वीडियो चीह है तो make sure आप चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें without wasting time let's jump on to the screen and discuss about the content marketing services और इसका कितना stats है तो example के लिए हम लोग screen पे आ चुके है तो यहां से आप देख सकते है ideally content marketing के services is one of the most popular services उसका reason क्या है जब भी आप Google की तरफ जाते हैं Google में जाकर कि आप कुछ भी search करते हैं मान लीजे कि मैं कहीं से भी कोई भी data search करता हूं around किसे भी particular topic let's say how to start maybe personal statement or something whatever the query मैंने search किया तो आपको यह जो भी data दिख रहा है that data is kind of a blog और जो blog मतलब textual content Google पे देखा जाए Google दुनिया का 80-90% search engine का market acquire करके रखता है वो video और textual format के अंदर जादा से जादा content आपको उसके search engine के अंदर दिखाता है मतलब जितना Google ग्रो हो रहा है जितना search queries ग्रो हो रहा है उसके हिसाब से content marketing is one of the biggest business for almost all the industries हर एक industries अपनी advertising cost होती है वो split कर देती है या तो video की form में या फिर textual content की form में तो अगर आप एक blogger है तो आपके लिए यहाँ पर एक नई earning की possibilities open हो जाती है लेकिन सबसब बड़ी problem आती है कि आप किस type से blogging की help से earning कर सकते है यह एक freelancing का तरीका है तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसे methods आप से discuss करूँगा जिसको आप execute करना start कर सकते है और कितना charge करके आप earning generate कर सकते है example के लिए यह जो query थी हमें हमारे एक facebook group के अंदर पूछी गई थी तो अगर आपने facebook group join नहीं किया तो make sure join कीजेगा यहाँ आपको day to day blogging से related जितनी भी queries है वो discuss की जाती है और आपको आपकी problem का solution भी मिलता है तो यहाँ से मुझे इस चीज का idea है तो simply अगर मैंने status आप जाकर के देखा तो आप देख सकते है most of the content जिसकी market में demand है वो है how to article मतलब most of the people यही चाहते है कि आप किसी specific topic के बारे में लिखो लेकिन how to type का content इसके बाद news और trending type के topic इसके बाद e-books इसके बाद opinion interviews organic I mean original research and all this different stuff यहाँ पर infographic का content भी market में जादा से जादा format के अंदर produce हो रहा है correct तो यह है different types of content जिसकी market में demand है तो इसको कैसे आप grab कर सकता है how exactly you can be a part of this market जिससे आप earning करना start करें simple से चीज है आपके लिए इसके लिए इसके लिए आपके पास एक blog होना चाहिए तो make sure आप सबसे पहले अपना एक primary blog setup करें और जहां तक हो सको इस blog को wordpress के अंदर setup करें ओके तो इस particular blog को आपको wordpress setup करने के बाद 10, 15 और 20 blog post को लिखना है then आपकी content marketing की जड़नी स्टार्ट होती है कैसे यूँकि आपका जो blog है वो आपके लिए resume की तरह काम करेगा जब भी आप किसे client से connect करते है यहाँ पर सबसे बड़ी problem आती है कि हमें clients मिलेंगे कैसे यहाँ कुछ तरीक है जिसके बारा में हम discuss करेंगे सबसे पहली और basic चीज अगर आपका blog बन जाता है आपको fiverr पे जाकर के content marketing की और content writing की एक gig बना देनी है no matter कि आपको order आया नहीं आया उससे कोई मतलब नहीं है आपको simple से चीज यहाँ पर content writing की एक gig बनानी है और उसको properly optimize करना है example के लिए आप देख सकते हैं लोग यहाँ पर 3000 word लिखने के लिए करीब करीब अगर मैं देखो तो 5000 रुपे के आसपास चार्ज कर रहे है तो यह कहींने कहीं आपके लिए better opportunity हो सकता है अगर आप यहाँ पर content writing के services offer करना चाहिए तो example के लिए देखा जाए तो यह कहींने कहीं 1500 से 1800 रुपे 1000 word के content को write करने के लिए लोग चार्ज करते हैं तो यहाँ पर आपको एक gig बनानी है क्योंकि content writing की market में बहुत दिमाद है इवन मेरे पास में content writers काम करते हैं जो content को produce करने का काम करते हैं बिकस जिस किसी को भी Google से organic traffic चाहिए they have to produce content और यहाँ पर मैं textual content की बात करता हूँ जो की आप already blogging कर रहे है तो you already know की SEO optimized blog को कैसा लिखना है तो उसके हिसाब से आपको सबसे पहले blog setup करना है 8-10 blog post publish करना है इसके बाद में Fiverr पे आकर के अपना एक setup करना है not only Fiverr आप यहाँ पर कुछ other freelancing platform में जैसे upwork हो गया या फिर freelancer.com हो गया यहाँ पर जाके register करना है अभी बारी आती है आपको exactly content writing की services किस तरीके से और किस को offer करनी है example के लिए हमारे पासे आपे बहुत सारे तरीके है इसके सब सब पहली शुरुवात होती है वो होती ही community make sure आप इस तरीके की किसी community का part रहा अगर आपको नहीं पता तो day to day यहाँ पर मैं देखता हूँ 2-3 लोग content writer के demand करता है अगर कोई content writing कर सकता है तो you can connect with that individual तो यहाँ पर day to day बहुत सारी postings होती है सारे bloggers की community है more than 11,000 people है आज की date में तो अगर आप ऐसे किसी community का part है तो वहाँ पर आप आपकी posting डाल सकता है कि I am open to offer content writing services don't even rely on the financing platform एक strategy आप use कर सकते है और वो यह है कि आप content writing के services आपकी personal contact से निकाल है या फिर किसी community से निकाल है और market में बहुत सारी demand है जैसा आप उनके लिए काम करना चालू करते है तो starting के 2-4 content जो services आप offer करना चालेंगे उनके payment आप Fiverr के थू ले जिससे यहाँ पर उनसे rating भी ले और वहीं से पैसा ले लगता है कि आपको 8-10% आपका बीच में transaction cost जाएगा बट ultimately आप Fiverr पे आपका brand बिल कर रहे है तो जितने जादा orders आप Fiverr के थू लेंगे no matter इसके contact कहीं से भी हो आप Fiverr के थू उसके payments ले मतलब Fiverr में आपकी geek के थू ताकि वो लोग उस पर review post कर सके जितने reviews आप collect कर सके उतने reviews करने के बाद एक specific time जब आप 40-50 order automatically deliver कर देंगे तो ultimately यहाँ पर आपको massive organic orders आने लगेंगे यह है inside hack how exactly you can go with a Fiverr as a content writing services तो उस case के अंदर आप सब सब पहले community को utilize करें, लोगे से contact करें, उनके साथ में share करें और best pricing दें इसके बाद आप क्या कर सकते है आपके personal contact के अंदर अगर कोई individual है जिसको content writer की जरूत है उससे connect करें, उसको services start करें similarly जो YouTubers है they don't even have a time और उनको अपना एक blog और website बनाना है आप उनको suggestion कर सकते हैं कि you will manage their complete website आप उनके लिए content produce करेंगे that is how you will get, similarly दूसरे bloggers है और Fiverr, Upwork or Philancer तो यह आपके best possible options है जहां से आप शुरूत कर सकते हैं initially content writing के services के लिए अगर आप इसमें से Fiverr specific मुझे geek के बारे में अगर detail video चाहते है मैंना अल्रडी बना रखा है तो आप उसको जाकर के भी देख सकते हैं कैसे Fiverr से आप geek को create कर सकते हैं, बड़ अल्टिमेटली अगर आप फिर से डेडिकेटली video चाहते हैं तो मुझे comment करके बताईए, मैं उस पर detail में वीडियो बनाऊंगा बड़ the important area is आपको इन सारे options पर start करना है अभी बार ही आते हैं कि आपको exactly कितना charge आपको करना चाहिए तो initially जब भी आप इसकी शुरुआत करें आप initially इसको start कर सकते है 20 पैसा पर वर्ड के इससाब से minimum तबिस आप 1000 वर्ड लिखने के 200-300 रुपे चार्ज करें मलब 20-30 पैसा पर वर्ड के इससाब साब जा सकते हैं initially आप content writing के services offer कीजे and see के आपको response कितना आता है और इस सारे payments हो सेके तो आप Fiverr के थुरू लिजी जिससे की Fiverr doesn't show people की आपने कितने amount के delivery की वो बताता है कि आपने कितने logo के लिए deliver की है और सब के reviews जब accumulate होना चलो हो जाएंगे इसके बाद you can increase your pricing चाहे आप personally deal कर रहा है या फिर Fiverr के थुरू कर रहा है तो initially you can start with 20-25 पैसा minimum अगर आप इंडिया में किसी को deliver कर रहा है वरकि इंडिया में बहुत सारे content writers है और अगर आप beginner है तो ultimately आप आपके blog को दिखा करके उसको as a resume की तरह use करके वहाँ के references के थुरू आप content delivery services start कर सकते है start with 20-25 पैसा और आप उसको exceed कर सकते है specific niche में लिखता था अगर आप general content deliver करेंगे तो आपको complexity आ सकते तो एक niche define करके सिर्फ उसी के around blog और उसी के around content writing services आप offer कर सकते है तो इस तरीके से content writing के marketing को आप जादा से जादा utilize करके जादा से जादा पैसा निकाल सकते in the beginning itself इसके लिए आपको adsense पर depend होने की जरूती है और आपके blog को as a resume के तरह use कर सकते है तो make sure आप channel को subscribe करें वीडियो को like करें और comment करके अपने opinion बताना मत बुलेगा कि आप कितना charge करता है content writing के लिए hopefully that's all for today and आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा आज के लिए इतना है फिर मिलेंगे लिए वीडियो के अंदर तब तक के लिए जय हिन जय